सब्सक्राइब करिए बियॉन सोच चैनल को और बेल आइकन को दबाएए ताकि लेटेस्ट इन्फरमेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक नए फ्रेश एपिजोड में और आज यहाँ पे ओफिशली खबर आ गई है कि गवर्मेंट ने सेकिंड डिजिटल स्ट्राइक मार दिया है चैनिज अप्लिकेशन पे जहाँ पे 118 अप्लिकेशन को बैन किया गया है इंडिया में आ आगे हम इसे विशे पर बात करेंगे कि कैसे पब्जी मोबाइल भी बैन हो गया है अब इंडिया में तो चलिए लेट्स बेगें सेप्टेंबर दो दो हजार बीस इंडिया गवर्मेंट ने बैन किया है वन ओफ दो टॉप बैटल रॉयल गेम पब्जी मोबाइल को और इसके साथ साथ 117 अधर चैनिज अप्लिकेशन को भी क्योंकि जैसे कि आप सब जानते हो कि कुछ माइनों से इंडिया और चैना के बीच जो रिलेशन है वो ठीक टाक नहीं चल रहा है तो सेक्रिटी पॉपस के लिए इंडिया गवर्मेंट ने चैनिज अप्लिकेशन को बैन लगाया है पबजी पीसी तो बैन नहीं हुआ है क् प्रिप ये डेवलब ikiya गया है सावथ कोरियन कंपनी ब्लू होल के द्वारा लेकिंजा मोबाइल है वैसे तो वह एक साउथ कोरिऑन पंपनी का ही है लेकिन टेंसेंट जो एक चाइनिज औरनाइजेशन है उन्होंने इस गेम को डेवलब किया है और पबजी मोबाइल में and इस decision को हमें respect भी करना चाहिए as a citizen of this country मैं आपको थोड़ा और information देता हूँ कि PUBG Mobile को धारा 69A के तहे ban किया गया है as per Information Technology Act और थोड़े reasons PUBG ban होने की ये भी है कि PUBG Mobile इंडिया यूथ के लिए एक distraction create कर रहा था और ये बहुत सारे लोग इस game को addict हो चुके थे as per the report 3.3 million users है PUBG Mobile के सिर्फ और सिर्फ इंडिया में और हाली में आपने भहुत सारे case and news भी देखा होगा suicide and crime को लेके तो ये एक भहुत बड़ा issue था हमारे देश के लिए at the end मैं खुश हूँ कि finally PUBG इंडिया से ban हो गया है क्योंकि young generation को अब एक proper direction मिलेगा और हमारा इंडिया future में एक सफल देश होगा जैसे कि आप सब जानते हो young generations are the future of our country तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं ऐसे ही कमाल के interesting वीडियो में तो जाने से पहले like, share, support करना ना भूले तब तक के लिए stay safe, stay learning